हेलो दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों CTET एग्जाम की घोषित हो चुकी है 31 जनवरी 2021। तो एग्जाम क्रैक करने के लिए चैनल से जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। दोस्तों CDP बाल विकास शिक्षा शास्त्र का आज हम 30 क्वेश्चन का सेशन करेंगे, जो कि आने वाले CTET एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। दोस्तों आज हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। बालक केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत क्या सम्मिलित नहीं है? ए है गृह कार्य प्रदान करना, बी है बालक को प्रश्न पूछने के लिए प्रेरित करना, सी है बालक के अनुभव को प्राथमिकता प्रदान करना, डी है बालक की सृजनात्मकता को बढ़ावा देना। तो क्वेश्चन पूछा गया, गया है कि बालक केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत क्या शामिल नहीं है। दोस्तों CTET में क्वेश्चन इस प्रकार के काफी आते हैं कि नहीं में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हम क्वेश्चन को सही से नहीं पढ़ते हैं और आंसर हम पॉजिटिव में लगाते हैं तो आंसर हमारा गलत हो जाता है। फिर हम कहते हैं कि ये हमने क्वेश्चन सही किया था, फिर आंसर क्यों गलत आया। तो दोस्तों हमें क्वेश्चन को पहले बी केयरफुली पढ़ना होगा, उसी के अकॉर्डिंग हमें आंसर देना होगा। तो यहाँ पे पूछा गया क्या शामिल नहीं है, तो गृह कार्य प्रदान करना हमारा इसमें शामिल नहीं होगा, तो इसलिए आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बच्चों को सीखने सिखाने की प्रक्रिया के दौरान वे उस कार्य को किस प्रकार से कर रहे हैं, इसकी जानकारी इन्हें ए है कार्य समाप्त होने के पश्चात दी जानी चाहिए, बी है कार्य करते समय सतत रूप से दी जानी चाहिए, सी है कार्य के बीच में एक बार दी जानी चाहिए, डी है इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। तो क्वेश्चन बोला जा रहा है कि बच्चों को सीखने सिखाने की प्रक्रिया के दौरान वे उस कार्य को किस प्रकार से करते हैं, इसकी जानकारी उन्हें किस प्रकार से दी जानी चाहिए। इस प्रकार का क्वेश्चन समझेंगे तो उन्हें कार्य करते समय कार्य करते समय सतत रूप से दी जानी चाहिए। तो आंसर इसका अकॉर्डिंग होगा करेक्ट हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन पसंद आए तो लाइक करते हैं साथ ही साथ में। थॉर्नडाइक के व्यक्तित्व के वर्गीकरण का आधार है, ए है शारीरिक गठन और शक्ल सूरत, बी है रचनात्मकता और मौलिकता, सी है समायोजन और वृद्धि, डी है चिंतन और कल्पना। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि थॉर्नडाइक के व्यक्तिगत के वर्गीकरण का आधार क्या है। तो थॉर्नडाइक जी ने जो व्यक्तित्व के वर्गीकरण का आधार दिया था, उन्होंने कहा था चिंतन और कल्पना का आधार सबसे अच्छा बताया। तो आंसर is correct हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता किशोरावस्था की प्रमुख विशेषताओं में से नहीं है? ए है कल्पनाशीलता का आधिक्य, बी है संवेगों का आधिक्य, सी है संचय की प्रवृत्ति, डी है तीव्र मानसिक विकास। तो क्वेश्चन बोला है कि कौन सी विशेषता किशोरावस्था की प्रमुख विशेषता नहीं है। यह भी क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है। तो क्वेश्चन को पहले हम पढ़ेंगे करेक्टली फुली और फिर उसके according answer is the correct हम देंगे। तो यहाँ पे जो किशोरावस्था की अवस्था नहीं है वो तीव्र मानसिक विकास का होना नहीं होगा। तो आंसर द करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी, क्योंकि किशोरावस्था में जो हमारा तीव्र मानसिक विकास होता है वो हमारा बाल्यावस्था में होता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है। ए है संचार के साधन, बी है समवयस्क समूह, सी है अध्यापक, डी है परिपक्वता एवं आयु। तो क्वेश्चन पूछा गया कि अधिगम को प्रभावित करने वाले व्यक्तिगत कारक क्या है, व्यक्तिगत कारक क्या है। तो व्यक्तिगत जो कारक हैं वो परिपक्वता और आयु होते हैं। तो आंसर द करेक्ट हो जाए इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी व्यूह रचना अधिक उपयुक्त है? तो ऑप्शन इसके नीचे दिए गए ऑप्शन देखेंगे। ए अधिगम, माफ कीजिए, अधिकतम बच्चों को सम्मिलित करते हुए कक्षा में चर्चा करना, बी ए विद्यार्थियों को सम्मिलित करते हुए अध्यापक द्वारा निर्देशन, सी ए सहकारी अधिगम और पीयर ट्यूटरिंग सहपाठियों द्वारा अनुशिक्षण, डी ए अध्यापन के लिए योग्यता आधारित समूहीकरण। तो क्वेश्चन बोला है कि विशेष, माफ कीजिए, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए कौन सी व्यूहरचना सबसे अच्छी होगी या उपयुक्त होगी। तो इसके अकॉर्डिंग हम बात करते हैं तो सबसे अच्छी जो व्यूहरचना होगी वो होगी विद्यार्थियों को सम्मिलित करते हुए उन्हें अध्यापक द्वारा निर्देशन दिया जाना चाहिए। तो आंसर द करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर हो जाएगा सी। माफ कीजिए थोड़ी सी मिस्टेक हुई क्वेश्चन को देखने में। सबसे जो अच्छी होगी विशेषता उपयुक्त विधि होगी वो होगी अभी सहकारी अधिगम और पीयर ट्यूटरिंग, जो सहपाठियों द्वारा अन्वीक्षण। सहपाठी का मतलब जैसे कि जो क्लास में बच्चे पढ़ते हैं साथ वाले, उनके अकॉर्डिंग उनका शिक्षण देखा जाए कि वो किस प्रकार से सीख सकते हैं, क्योंकि बच्चे अपने अकॉर्डिंग अपने दोस्तों से अच्छी तरह से सीख पाते हैं। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर is करेक्ट होगा सी। थोड़ा सा देखने में मिस्टेक हो गई थी, कोई नहीं, आंसर सी हो जाएगा, टिक करेंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ साथ में। स्पीयरमैन के अनुसार सामान्य कारक जी होता है। ए जन्मजात व अपरिवर्तनीय, बी ए जन्मजात व परिवर्तनीय, सी ए अर्जित व अपरिवर्तनीय, डी ए अर्जित व परिवर्तनीय। तो क्वेश्चन पूछा है कि स्पीयरमैन के अनुसार सामान्य कारक जी होता है, तो जी के बारे में पूछा गया है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा जन्मजात व अपरिवर्तनीय सामान्य जी कारक होता है। तो आंसर इज करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बालक में अपराधी प्रवृत्ति के विकसित होने का मुख्य कारक है। ए है परिवार का वातावरण, बी है अनुशासनहीनता, सी है आर्थिक अभाव, डी है दोषपूर्ण पाठ्यक्रम। तो क्वेश्चन पूछा गया कि बालक में अपराधी प्रवृत्ति विकसित होने का मुख्य कारण क्या है। तो इसके अकॉर्डिंग हम बात करते हैं, बालक में अपराधी प्रवृत्ति होने के कारण परिवार का एटमॉस्फेयर, वातावरण इज अ रोल ज़्यादा अच्छा निभाता है या ज़्यादा उसका रोल होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा परिवार का वातावरण। तो आंसर is correct हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रतिभाशाली बालक वह है जो अपने उत्पादन की मात्रा, दर और गुणवत्ता में विशिष्ट होता है। यह कथन दिया गया है ए है टर्मन व ओडेन द्वारा, बी है कैरल व मार्टिन्स द्वारा, सी है आर डब्ल्यू टेलर द्वारा, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो काफी अच्छा क्वेश्चन दिया गया कि डेफिनेशन पूछी गई है, प्रतिभाशाली बालक वह है जो अपने उत्पादन की मात्रा, दर तथा गुणवत्ता में विशिष्ट होता है। तो डेफिनेशन पूछी गई, यह कथन किसने दिया है, यह पूछा गया क्वेश्चन में। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सी डब्ल्यू, माफ कीजिए आर डब्ल्यू टेलर द्वारा यह कथन दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 की संस्तुतियों के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? यह भी क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है। ए है विश्वविद्यालयों को राजनीति से मुक्त रखना, बी है ज्ञान को बाहर जीवन से जोड़ना, सी है राष्ट्र के प्रजातांत्रिक मूल्यों का सम्मान, डी है परीक्षाओं में लचीलापन। तो क्वेश्चन पूछा गया कि एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग संस्तुतियों में कौन सा कौन सा कथन शामिल नहीं है। थोड़ी सी दिक्कत आ गई थी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से, कोई नहीं। तो नहीं में क्वेश्चन पूछा गया है तो इसी के अकॉर्डिंग हमें आंसर देना है। तो क्वेश्चन देखेंगे तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट होगा हमारा ए, विश्वविद्यालय को राजनीति से मुक्त रखना। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से असत्य कथन है। ए व्यक्ति की वृद्धि एवं विकास की गति में निरंतरता रहती है, बी बालक का विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है, सी है बालक का विकास वातावरण एवं वंशानुक्रम की परस्पर अंतःक्रिया का परिणाम होता है, डी है बालक का विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। तो क्वेश्चन असत्य पूछा गया है, कथन है जो, आंसर बताना है इसके अकॉर्डिंग। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग, बालक का विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है, बालक का विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर नहीं, सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। तो आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वृद्धि एवं विकास के सिद्धांतों एवं उनके प्रतिपादकों का कौन सा युग्म असंगत है? काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है, इस प्रकार के क्वेश्चन सीटेट में आते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि वृद्धि व विकास के सिद्धांतों एवं उनके प्रतिपादकों का कौन सा युग्म, युग्म मतलब पेयर या जोड़ा, असंगत मतलब सही नहीं है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग देखते हैं, पहले ऑप्शन देखेंगे। ए है मनोलैंगिक विकास सिद्धांत फ्राइड, बी है संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत जीन पियाजे, सी है मनोवैज्ञानिक माफ कीजिए मनोसामाजिक विकास सिद्धांत स्किनर, डी है नैतिक विकास सिद्धांत कॉलर। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत स्किनर, यह इरेक्शन ने दिया है, तो यही हमारा असंगत होगा जो कि जोड़ा हमारा मिलान नहीं कर रहा है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी, मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत फ्राइड ने दिया है, संज्ञानात्मक का जीन पियाजे ने दिया है और नैतिक विकास का सिद्धांत कॉलर ने दिया है। तो जो नहीं दिया है वो असंगत है, हमारा जो जोड़ा नहीं मिल रहा वो हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। विकास की किस आयु में बालक में लगभग सभी संवेग विकसित हो जाते हैं? ए है फर्स्ट वर्ष तक, बी है दो वर्ष तक, सी है पांच वर्ष तक, डी है बारह वर्ष तक। तो क्वेश्चन पूछा है कि विकास की किस आयु में बालक में लगभग सभी संवेग विकसित हो जाते हैं, सभी संवेगों के बारे में पूछा गया है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा कि बालक में विकास की आयु में लगभग सभी संवेग जो कि दो वर्ष की आयु में विकसित हो जाते हैं। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लैमार्क ने वंशानुक्रम के किस नियम को अस्वीकार करते हुए लिखा है? व्यक्तियों द्वारा अपने जीवन में जो कुछ भी प्राप्त किया जाता है वह उनके द्वारा उत्पन्न किए जाने वाले व्यक्तियों को संक्रमित किया जाता है। ए मेडल नियम, बी है समानता का नियम, सी है प्रत्यागमन का सिद्धांत, डी है अर्जित गुणों के संक्रमण का नियम। तो लैमार्क एक वैज्ञानिक वैज्ञानिक हैं, उन्होंने वंशानुक्रम के बारे में लिखा है कि व्यक्तियों द्वारा अपने जीवन में जो कुछ भी प्राप्त किया जाता है वह उनके द्वारा उत्पन्न किए जाने वाले व्यक्तियों में को संक्रमित किया जाता है। या हम इस प्रकार से समझ सकते हैं कि लैमार्क जी ने कहा था कि व्यक्ति जिस प्रकार से अपना कार्य करती हैं या जिस प्रकार की अपनी जीवन में क्रिया करते रहते हैं जिन अंगों से, तो वो अंग क्या होके बढ़ते हैं या कम होते जाते हैं। इस प्रकार की उन्होंने थ्योरी पे कुछ कमेंट किया था या लिखा था उसके बारे में। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा कि अर्जित गुणों के संक्रमण का नियम, क्योंकि जिस प्रकार से हमारे पेरेंट्स में जो करेक्टर होंगे वही करेक्टर्स हमारे अंदर आते हुए जाएंगे। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अधिगम को प्रभावित करने वाला छात्र संबंधी कारक है। ए छात्र का शारीरिक व मानसिक विकास स्वास्थ्य, बी है छात्र की वृद्धि एवं रुचि, सी है छात्र की पारिवारिक स्थिति एवं स्मरण शक्ति, डी है उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन बोला कि अधिगम को प्रभावित करने वाले छात्र संबंधी कारक क्या हैं? तो छात्र संबंधी कारक पूछे गए हैं। तो जैसे कि बात करते हैं छात्र संबंधी कारक, शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए, छात्र की वृद्धि व बुद्धि भी अच्छी होनी चाहिए, रुचि भी उसके अकॉर्डिंग होनी चाहिए अधिगम के अकॉर्डिंग, छात्र की पारिवारिक और स्मरण शक्ति भी अच्छी होनी चाहिए। तो ये सारी चीजें होनी चाहिए। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा उपयुक्त सभी, तो डी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ग्रहणशीलता की भावना बालक में किस आयु में सर्वाधिक होती है? ए है दो से छह वर्ष, बी है सात से आठ वर्ष, डी है आठ से बारह वर्ष, माफ कीजिए सी है, डी है ग्यारह वर्ष से ग्यारह से सोलह वर्ष। तो ग्रहणशीलता की भावना बालक में किस आयु में सर्वाधिक होती है, यह क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा ग्यारह वर्ष से सोलह वर्ष तक के बालक में ग्रहणशीलता की भावना सबसे अधिक होती है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, थॉर्नडाइक ने अधिगम के कुल कितने नियम बताए हैं? ए तीन, बी ए पांच, सी ए आठ, डी ए छह। तो क्वेश्चन पूछा गया कि थॉर्नडाइक ने कुल कितने नियम बताए हैं, तो नियमों के बारे में पूछा गया है। तो आंसर is correct है इसके अकॉर्डिंग थॉर्नडाइक जी ने जो नियम बताए हैं वो है आठ। तो आंसर is correct हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम को स्थापना सिद्धांत के प्रवर्तक हैं। A Edward Tolman, B A Edwin Guthrie, C A Heggerty, D A इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन बोला कि अधिगम के स्थापना का सिद्धांत के प्रवर्तक हैं, तो कौन प्रवर्तक है यह क्वेश्चन में पूछा गया है। तो आंसर is correct हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हैगर्टी। तो डी आंसर, माफ कीजिए सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। क्वेश्चन देखेंगे, चिंतन के विकास का उपाय क्या है? ए है बालकों, माफ कीजिए शिक्षकों को बालकों के ज्ञान का विस्तार करना चाहिए क्योंकि ज्ञान चिंतन का मुख्य स्तंभ है।
बी ए शिक्षक को बालकों के तर्क, विवाद, समस्या समाधान और चिंतन शक्ति को प्रयोग करने के अवसर देने चाहिए। बाकी क्वेश्चन देखते, ऑप्शन देखते हैं। सी है शिक्षक को बालकों को जिज्ञासु बनाना चाहिए, डी है उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन बोला गया है कि चिंतन के विकास का उपाय क्या है। चिंतन के विकास का उपाय पूछा गया है क्वेश्चन में। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर हमारा करेक्ट होना चाहिए कि शिक्षकों को बालकों के ज्ञान का विस्तार करना चाहिए, क्योंकि ज्ञान चिंतन का मुख्य स्तंभ होता है, जिससे बच्चे के अंदर बालकों को तर्क, वाद विवाद, समस्या समाधान और चिंतन शक्ति को प्रयोग करने के अवसर भी देने चाहिए। शिक्षकों को बालकों को जिज्ञासु बनाना चाहिए, जिससे इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा उपयुक्त सभी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। संवेगों की भिन्नता व्यक्तित्व के लिए आप समस्या होती है। ए समायोजन, बी है विकास, सी है प्रत्यक्षीकरण, डी है प्रसूति। तो संवेगों की विभिन्नता के व्यक्तित्व के लिए समस्या पूछी गई है क्वेश्चन में। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा ए, समायोजन के लिए समस्या होती है, ये आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, थॉर्नडाइक ने व्यक्तित्व का वर्गीकरण किस आधार पर किया है? ए है शील गुण, बी है शारीरिक बनावट, सी है जीवन लक्ष्य एवं उनकी पूर्ति हेतु प्रयत्न, डी है कल्पना एवं विचार शक्ति। तो क्वेश्चन पूछा है कि थॉर्नडाइक ने व्यक्तित्व का वर्गीकरण किस आधार पर किया है? तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा कि थॉर्नडाइक ने व्यक्तित्व का वर्गीकरण कल्पना एवं विचार शक्ति के आधार पर किया है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बुद्धि और सृजनात्मकता में कौन सा संबंध पाया जाता है या पाया गया है? तो ए है नकारात्मक, बी है सकारात्मक, सी है समांतर, डी है वैध। तो यह क्वेश्चन पूछा है कि बुद्धि और सृजनात्मकता में कौन सा संबंध पाया जाता है? तो जो संबंध है वो है सकारात्मक। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पियाजे के मतानुसार बौद्धिक विकास के संदर्भ में 4 से 7 वर्ष आयु की अवस्था निम्नलिखित में से किस स्तर को इंगित करती है? ए है पूर्व संक्रियात्मक स्तर, बी औपचारिक संक्रियाओं का स्तर, सी है अंत प्रज्ञात्मक चिंतन का स्तर, डी है संवेदी गतिशील स्तर। तो क्वेश्चन पूछा है कि प्याजे के मतानुसार बौद्धिक विकास के किस संदर्भ में चार वर्ष से सात वर्ष के आयु की अवस्था को इंगित किया गया है? तो चार वर्ष से सात वर्ष की आयु की अवस्था को जो इंगित किया गया है वो है पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था का स्तर। तो आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्याजे के मतानुसार बौद्धिक विकास का अंतिम चरण है। ए है मूर्त संक्रियाओं का स्तर, बी है औपचारिक संक्रियाओं का स्तर, सी है पूर्व संक्रियात्मकता का स्तर, डी है अंत प्रज्ञात्मक चिंत स्तर, चिंतन होगा माफ कीजिए यहाँ पे चिंतन स्तर। तो क्वेश्चन पूछा कि प्याजे के मतानुसार बौद्धिक विकास अंतिम सिद्धांत चरण क्या है? तो यहाँ पे आंसर करेक्ट होना चाहिए हमारा औपचारिक संक्रियाओं का स्तर। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। अधिगम के फलस्वरूप व्यवहार में परिमार्जन उत्पन्न होता है। ए है परिपक्वता के फलस्वरूप, बी है प्रशिक्षण के फलस्वरूप, सी है ए एवं बी दोनों ही, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा कि अधिगम के फलस्वरूप व्यवहार में परिमार्जन उत्पन्न होता है, तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा सी, परिपक्वता के फलस्वरूप, प्रशिक्षण के फलस्वरूप, तो दोनों, तो सी आंसर हो जाएगा हमारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सृजनात्मकता में अनिवार्य रूप में निहित नहीं होता या होती है। ए है उच्च मानसिक योग्यता, बी है नवीनता, सी है संश्लेषण, डी है ए बी और सी तीनों ही। तो क्वेश्चन पूछा है कि सृजनात्मकता में अनिवार्य रूप से निहित नहीं है, नहीं है क्वेश्चन पूछा गया है। तो सीटेट में इस प्रकार के क्वेश्चन काफी आते हैं, तो आंसर को पहले we correct पढ़ना होगा, फिर इसके अकॉर्डिंग हम आंसर हमें देना है। तो यहाँ पे नहीं में आंसर हो जाएगा हमारा ए, उच्च मानसिक योग्यता। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अभियोग्यता में पाया जाता है। ए है अंतर विभेद, बी है अंतर अंत अंतर, सी है यौन अंतर, डी है उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा कि अभियोग्यता में अंत पाया जाता है, तो अभियोग्यता में क्या पाया जाता है, इस पर क्वेश्चन समझेंगे। यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो उपयुक्त सभी पाया जाता है, जैसे कि अंतर विभेद या भेद, अंतर अंत अंतर, यौन अंतर, तो ये सभी पाए जाते हैं अभियोग्यता में। तो आंसर क्या करेक्ट है इसका हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षण के अंतर्गत निम्नलिखित में से महत्वपूर्ण है। ए है अधिगम उद्देश्यों का निराकरण, बी है शिक्षण युक्तियों का निराकरण, दो नीचे देखेंगे, सी है विषय वस्तु का निश्चयीकरण, डी है उपयुक्त सभी। तो यह क्वेश्चन में दिया गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षण के अंतर्गत निम्नलिखित में से महत्वपूर्ण है, कौन सा महत्वपूर्ण है यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होगा वो हो जाएगा उपयुक्त सभी, क्योंकि अधिगम उद्देश्यों का निराकरण भी होना चाहिए, शिक्षण युक्तियों का निराकरण भी होना चाहिए, विषय वस्तु का निश्चयकरण भी होना चाहिए। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। मान लीजिए आप शिक्षक हैं, आपकी कक्षा में कुछ विद्यार्थी प्राय ही अनुपस्थित रहते हैं। एक शिक्षक के नाते आप निम्नलिखित में से किस समाधान को अपनाएंगे? ए, इन विद्यार्थियों के संबंध में आप प्रधानाचार्य को अवगत कराएंगे। बी, इन विद्यार्थियों के अभिभावक को सूचित करेंगे। सी, आप इस ओर ध्यान न देकर कक्षा शिक्षण पर ही ध्यान देंगे क्योंकि आपका कार्य कक्षा शिक्षण कराना है। डी, इन विद्यार्थियों की अनुपस्थिति के कारणों की जानकारी करने हेतु क्रियात्मक शोध करेंगे। तो क्वेश्चन पूछा है कि मान लीजिए आप शिक्षक हैं और आपकी कक्षा में कुछ विद्यार्थी ज़्यादातर अनुपस्थित रहते हैं या प्राय अनुपस्थित रहते हैं, तो एक शिक्षक होने के नाते आप क्या समाधान अपनाएंगे, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग जो बच्चे हमारे विद्यार्थी कक्षा में अनुपस्थित रहते हैं तो उनका या उसका कारण जानने की प्रयास करेंगे या उसकी जानकारी देखेंगे कि बच्चे क्यों अनुपस्थित रह रहे हैं और उसका शोध कार्य करेंगे। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा डी, इन विद्यार्थियों के अनुपस्थिति के कारणों की जानकारी करने हेतु क्रियात्मक शोध करेंगे। तो आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखते हैं। एक अध्यापक यह अनुभव करता है कि उसके विद्यार्थी उसके अध्यापन से संतुष्ट नहीं है। ऐसी परिस्थिति में शिक्षक को निम्नलिखित में से क्या करना या क्या अपनाना चाहिए? तो ए, विद्यार्थियों को परामर्श दें कि वे प्राइवेट ट्यूशन लगा लें। बी ए, प्रधान अध्यापक से प्रार्थना करें कि वह उसकी कक्षा बदल दे। सी ए, उसे स्वयं रिफ्रेशर कोर्स कराना चाहिए जिससे कि उसके अध्यापक कार्य में सुधार हो। डी ए, वह अन्यत्र नौकरी ढूंढ ले।
तो काफी अच्छा क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एक अध्यापक यह अनुभव कर रहा है या करता है कि उसके विद्यार्थी उसके अध्यापन से संतुष्ट नहीं है, तो ऐसी स्थिति या परिस्थिति में शिक्षक को निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति या कौन सा प्रकरण अपनाना चाहिए, या कौन सा समाधान करना चाहिए। यह क्वेश्चन को समझेंगे इस प्रकार से। तो इसके अकॉर्डिंग हम बात करते हैं, उसे स्वयं रिफ्रेशर कोर्स करना चाहिए जिससे कि उसके अध्यापक कार्य में सुधार हो सके। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी। तो दोस्तों सेशन हमारे यहीं पे समाप्त होता है। वीडियो को जैसा लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो मिलेंगे इसी प्रकार के जबरदस्त क्वेश्चन के साथ में अगले सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।